दोस्तों 2024 चुनाव से पहले चुनाव आयोग और ईडी पर मोदी जी ने शिकंजा कस लिया है, वो तो हम देख पा रहे हैं, लेकिन इस बीच सबसे ज्यादा ट्रोल सुप्रीम कोर्ट को किया जा रहा है। सोशल मीडिया पर सवाल उठाए जा रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट अब देश की इस परिस्थिति को देखते हुए इंटरवीन क्यों नहीं कर रहा है। सुप्रीम कोर्ट को चेताया जा रहा है कि आज अगर चुनाव आयोग और ईडी की बारी है तो कल सुप्रीम कोर्ट की भी बारी आ जाएगी और तब कौन साथ में खड़ा होगा, कौन न्याय की उम्मीद लेकर के कहां पहुंचेगा। दोस्तों, सवाल सुप्रीम कोर्ट से पूछा जा रहा है क्योंकि देश की हालात किस तरह बद से बदतर होता चला जा रहा है। ईडी लगामहीन काम करती हुई नजर आ रही है। चुनाव आयोग किसके इशारे पर काम कर रहा है ये आप समझ रहे होंगे। इस बीच बीजेपी अगर 2024 का चुनाव जीत जाती है, अगर नरेंद्र मोदी की सत्ता वापसी होती है, तो चुनाव जीतते ही नरेंद्र मोदी सबसे पहले एक बड़ा फैसला लेंगे, वो है कि जज और सुप्रीम कोर्ट पर वो कब्जा पाने की कोशिश करेंगे। और यही चीज ना सोशल मीडिया पर सुप्रीम कोर्ट को चेताया जा रहा है कि अगर आज आप मुंह नहीं खोलेंगे, अगर आज आप इंटरवीन नहीं करेंगे, आज अगर आप लोकतंत्र को नहीं बचाएंगे, तो कल चल के सुप्रीम कोर्ट को कोई बचा नहीं सकता। पूरा मामला क्या है बताएंगे आपको आगे वीडियो में कि किस वजह से सुप्रीम कोर्ट सवालों के घेरे में आ गया है, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का देश नीति पर।
देशनीति, केवल सच्ची और पक्की खबरें।
दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको एक खबर बताना चाहती हूं कि किस तरह से शरद पवार के गुट बनाम जो अजित पवार के गुट में लड़ाई हुई, या एक तरह से आप कह सकते हैं कि ये मामला चुनाव आयोग तक पहुंचा, तो चुनाव आयोग ने अजित पवार की पार्टी को, अजित पवार के गुट को जो है असली एनसीपी करार दिया। अब समझ रहे होंगे कि मामला किस तरह से जो है अलोकतांत्रिक होता चला जा रहा है। आज नरेंद्र मोदी भारतीय जनता पार्टी का जो बागडोर है वो संभाल रहे हैं। कल अगर हेमंता विश्व शर्मा जो है वो अलग पार्टी बना ले और वो कहे कि मेरा पार्टी ओरिजिनल पार्टी है, मैं बीजेपी का असली मेंबर हूं, तो क्या भारतीय जनता पार्टी और कमल यानी जो आ, साइन है, जो लोगो है बीजेपी का, वो क्या हेमंता विश्व शर्मा को दे दिया जाएगा या वो नरेंद्र मोदी के पास होनी चाहिए? सवाल है। ये सवाल इसलिए उठ रहा है और इस पर सुप्रीम कोर्ट चुप है और ये फैसला किसी और ने नहीं, खुद चुनाव आयोग ने लिया है। इसीलिए सवाल उठ रहा है कि आज अगर चुनाव आयोग को इस तरह से सरकार इस्तेमाल कर रही है, आज अगर चुनाव आयोग कठपुतली की तरह नाचता हुआ नजर आ रहा है, तो कल बारी सुप्रीम कोर्ट की भी हो सकती है। अब सोचिए शरद पवार की पार्टी जिस, जिस, जिसे शरद पवार ने खुद बनाया एनसीपी, आज शरद पवार से उस पार्टी को और उस सिंबल, सिंबल को, उस नाम को छीन लिया गया। अब सोचिए फिर आगे चल के अगर चुनाव आयोग किसी के इशारे पर काम करते हुए इस तरह का फैसला सुनाता है तो सोचिए आगे चल के क्या होगा। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आप कुछ नाम सजेस्ट कीजिए, शरद पवार से कहा गया कि आप कुछ नाम सजेस्ट कीजिए, एनसीपी के आगे पीछे ऊपर नीचे कुछ लगा लीजिए, कुछ लगा के तीन चार नाम हमें बताइए, तीन नाम सजेस्ट कीजिए, फिर हम देखते हैं। लेकिन क्या देख रहा है सुप्रीम कोर्ट, और इसीलिए सोशल मीडिया पर सुप्रीम कोर्ट को चिताया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट के तमाम वरिष्ठ एडवोकेट्स, लॉयर्स सुप्रीम कोर्ट को लेकर के चिंतित है। अगर 2024 में भारतीय जनता पार्टी की सरकार की, ये वर्तमान सरकार की सत्ता वापसी होती है तो लोकतंत्र का जो तीसरा स्तंभ है वो हिल सकता है, वो है न्यायपालिका। 2014 के बाद से हर एक सरकारी संस्था सवालों के घेरे में आता चला जा रहा है। जांच एजेंसीज की बात करें तो ईडी, सीबीआई, इनकम टैक्स, चाहे सरकारी मशीनरीज की बात करें तो चुनाव आयोग, NITI Aayog, reserve bank of India, यहां तक कि जिला अदालतों पर भी सरकार की कब्जा है। इस बात का प्रमाण कई मर्तबा हमने देखा। अब गुजरात हाईकोर्ट को ही ले लीजिए, खैर उसमें नहीं जाते। अब सुप्रीम कोर्ट और न्यायपालिका पर सरकार की नजर है, इस बात से कोई इनकार नहीं कर सकता। मुद्दा है कोलिजियम। सरकार पिछले 2022 में ही जजों की नियुक्ति प्रक्रिया कोलिजियम को खत्म करना चाहती थी और उसके बदले NJAC, national judicial appointments commission के जरिए जजों की नियुक्ति चाहती थी। खुले मंच पर पूर्व कानून मंत्री किरण रिजिजू और chief justice of India Chandrachud में कोलिजियम को लेकर के कई मर्तबा बहस हुई। कानून मंत्री के कंधे पर बंदूक रख करके नरेंद्र मोदी फायरिंग करना चाहते थे, लेकिन बाद में बात बनी नहीं तो कानून मंत्री को ही इस्तीफा देना पड़ा था। और साफ शब्दों में कहे तो जब तक सरकार न्यायिक नियुक्तियों पर नया कानून नहीं लाती है तब तक कोलिजियम सिस्टम ही कानून है, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने साफ कर दिया था। लेकिन अब आज दोस्तों, आज खुद नरेंद्र मोदी के अगुवाई में एक टीम का गठन जो नरेंद्र मोदी ने किया है, नरेंद्र मोदी और साथ में उनके ही एक कैबिनेट मंत्री होंगे और लीडर ऑफ opposition होगा। ये two is to one ratio में ना देश का जो लोकतंत्र है और वो किस तरह से कायम रहे, इसके लिए एक प्रक्रिया है, वो है चुनावी प्रक्रिया। और आज चीफ इलेक्शन कमिश्नर, प्रधान चुनाव आयुक्त की नियुक्ति जो है ना, वो नरेंद्र मोदी की जो टीम है वो करने बैठे हैं और उसमें आ, सुप्रीम कोर्ट के आदेशों का घोर उल्लंघन करते हुए नरेंद्र मोदी की सरकार एक कानून लेकर के आई, एक बिल लेकर के आई थी जिसे कानून में बदला गया और उसके मुताबिक टू इस टू वन रेशियो में नरेंद्र मोदी की सरकार ही तय करेगी कि हमारे जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं, जो चुनाव आयुक्त है, वो कौन बनेगा। और आज खुद नरेंद्र मोदी की सरकार वो तय करने बैठी है। अब आप सोच सकते हैं जिसकी नियुक्ति खुद आ, सरकार कर रही है वो कितना निष्पक्ष होकर के काम करेंगे। और यही हाल ना, यही हाल जो है वो सुप्रीम कोर्ट का भी आगे चल के दोस्तों हो सकता है। इसीलिए सुप्रीम कोर्ट को चेताया जा रहा है कि आज अगर चुनाव आयोग की बारी है और अगर आप इस तरह से मुंह बंद रखेंगे, खामोश रहेंगे, इंटरवीन नहीं करेंगे सो मोटो के तहत, आगे चल के ना सुप्रीम कोर्ट की बारी आएगी और कोलिजियम को खत्म करके नरेंद्र मोदी की सरकार पूरे न्याय प्रणाली पर, न्यायपालिका पर कब्जा पाने की कोशिश करेगी। दोस्तों अगर सुप्रीम कोर्ट की बात की जाए तो सुप्रीम कोर्ट में अभी PMLA prevention of money laundering act का मामला जो है पेंडिंग है। इस पर अभी तक सुप्रीम कोर्ट ने फैसला नहीं लिया। 2024 चुनाव से पहले यह फैसला कितना महत्वपूर्ण है कि जितनी अपार शक्तियां ईडी को दी गई है, क्या उसका इस्तेमाल ईडी वाकई सही तरीके से कर रही है या मनमाने ढंग से कर रही है? इसका जवाब सुप्रीम कोर्ट में जो है ईडी ने दे दिया है और आगे चल के इस पर वर्डिक्ट सुनाना, फाइनल जजमेंट आना बाकी है, लेकिन इस मामले को यहीं पर रोका गया और जजमेंट का जो है जब ही कहीं पर हम उच्चारण करते हुए किसी को नहीं देख रहे हैं। और पीएमएलए का मामला 2024 चुनाव से पहले काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट इस पर फैसला सुनाने से क्यों पीछे हट रहा है, इसे लेकर के सवाल पूछा जा रहा है। तो वहीं दूसरी ओर इलेक्टोरल बॉन्ड, चुनाव में बेनामी पैसों का जो मामला है जिस पर सुप्रीम कोर्ट फाइनल जजमेंट देने वाला है, उस मामले को भी पेंडिंग रखा गया। दोस्तों सोचिए ना, 2024 चुनाव से पहले अगर इलेक्टोरल बॉन्ड को ना जो एक तरह से अवैध करार दिया जाए, इलेक्टोरल बॉन्ड को बैन कर दिया जाए, या फिर यह कहा जाए कि इलेक्टोरल बॉन्ड में जितने भी पैसे पार्टियों के पास पहुंच रहे हैं उसका पूरा का पूरा हिसाब किताब सुप्रीम कोर्ट के सामने या चुनाव आयोग के सामने या पब्लिक डोमेन में पार्टीज को रखनी होगी, तो सोचिए 2024 का चुनाव जो है वो किस तरह से बदल जाएगा। लेकिन इस पर भी सुप्रीम कोर्ट बचता हुआ नजर आ रहा है। सुप्रीम कोर्ट इस पर अभी तक फैसला क्यों नहीं सुना रहा है, इसे लेकर के सोशल मीडिया पर तरह-तरह के सवाल पूछे जा रहे हैं।
और साथ में बार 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 कहा जा रहा है कि आज अगर ईडी, सीबीआई, इनकम टैक्स और चुनाव आयोग की बारी है तो कल चल के सुप्रीम कोर्ट पर भी केंद्र सरकार कब्जा जमाएगी। इसीलिए सुप्रीम कोर्ट को सख्त रुख अपनाकर हर फैसले को जो है पड़ताल करके इसका फैसला और जजमेंट सुनाने की जरूरत है। दोस्तों, अब आप हमें कमेंट कर बताइए कि इन तमाम जो केसेस हैं, इन तमाम केसेस को क्यों पेंडिंग मोड में रखा गया, क्यों इस पर सुप्रीम कोर्ट जवाब नहीं दे रहा है या आखिरी फैसला नहीं सुना रहा है? आपकी राय क्या है? क्या सुप्रीम कोर्ट पर वाकई किसी तरह का दबाव है? क्या ये जो दो फैसला आना बाकी है 2024 चुनाव को जो बहुत बुरी तरीके से प्रभावित कर सकता है अगर केंद्र सरकार के खिलाफ फैसला आ जाए, क्या 2024 चुनाव तक इसे टालने की परिकल्पना है? आपकी राय क्या है इस पूरे विषय पर? आप अपनी राय कमेंट कर हमारे साथ शेयर करें और बाकी ऐसी तमाम खबरों को पड़ताल के साथ पाने के लिए देशनीति को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया।